Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। जब Alexander Graham Bell ने पहले पहले Telephone का आविष्कार किया था, तब शहर में सिर्फ दो phone थे। सोचो, आज लगभग हर एक के पास एक cell phone है। इस कहानी के पन्नों में आपको बेल के Telephone से cell phone तक के विकास की कहानी की एक झलक मिलेगी। कहानी का शीर्षक है टेलीफ़ोन बेल से सेल तक। Original story Telephones Bell to Cell by Pratham Books. कहानी लिखी है Veena Prasad, चित्रांकन Nishith Mehta, हिंदी में अनुवाद Rishi Mathur, कहानी का वाचन Asawari Doshi. जब आपको Telephone पर किसी से बात करनी होती है तो आप क्या करते हैं? हाथ बढ़ाकर अपना मोबाइल phone उठा लेते हैं या फिर दीवार पर टंगे या चौकी पर रखे लैंडलाइन Telephone का चोगा उठाकर नंबर मिलाते हैं, या फिर डाकखाने या परचून की दुकान पर दुकानदार को पैसे देकर phone इस्तेमाल करते हैं। Phone चाहे जहां इस्तेमाल करे, तरीका तो वही रहता है। आप नंबर मिलाते हैं और दूसरी ओर घंटी बजने का इंतजार करते हैं। लेकिन शुरुआत में कॉल करना इतना आसान नहीं था। Alexander Graham Bell ने Telephone का आविष्कार 1880 में किया था। 10 मार्च 1876 को उन्होंने अपने सहायक थॉमस वॉटसन को कॉल किया। बेल ने मुंह की ओर रखने वाले हिस्से में जोर से बोलकर उन्हें अपने पास आने को कहा। सहायक ने अपने कान पर लगाए जाने वाले हिस्से से बेल की आवाज सुनी और दौड़ते हुए बगल वाले कमरे से उनके ऑफिस में आ पहुंचे। ये बात अमेरिका के बोस्टन शहर की है। उस समय Telephone में डायल नहीं था। दो Telephone तार के जरिए सीधे एक दूसरे से जुड़े थे। जब ज्यादा लोग Telephone इस्तेमाल करने लगे तब तमाम लोगों को जोड़ने के लिए एक्सचेंज बनाए जाने लगे। इन एक्सचेंजों में एक स्विच बोर्ड होता था जिसके जरिए किसी इलाके के Telephone इस्तेमाल करने वालों को एक दूसरे से जोड़ा जा सकता था। एक ऑपरेटर तारों में लगे प्लग को सॉकेट में डालकर दो लोगों की आपस में बात करवाते थे। एक स्विच बोर्ड इस तरह का दिखता था और Telephone देखने में ऐसे होते थे। उनमें बोलने वाला हिस्सा यानी कि mouthpiece और सुनने वाला हिस्सा यानी कि ईयरपीस अलग-अलग होते थे और अब तक उनमें डायल भी नहीं थे। फिर कॉल कैसे किए जाते थे? हेलो, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? ऑपरेटर, क्या आप मुझे डॉक्टर मिंग से जोड़ सकते हैं? हाँ, केवल एक सेकंड।
<laughs> पहले phone करने वाले को receiver उठाना पड़ता था, दूसरी ओर से ऑपरेटर का अभिवादन सुनाई देता था। ऑपरेटर कुछ तार इधर से उधर जोड़ देते थे और डॉक्टर के phone की घंटी बजने लगती थी। लेकिन बात करने वालों को ये ध्यान रखना पड़ता था कि वो क्या बातें कर रहे हैं, क्योंकि अगर ऑपरेटर चाहे तो बातें सुन सकती थी। Telephone की संख्या बढ़ने के साथ ऑपरेटर के लिए सभी कनेक्शन याद रखना असंभव हो गया। इसलिए ऐसे Telephone बनाए गए जिनमें डायल होता था और ऑपरेटर की मदद लेने की बजाय मन चाहे Telephone का नंबर डायल करने से बात होने लगी। मिलाया गया नंबर एक ऐसे स्विच बोर्ड पर जाता था जो खुद ब खुद मिलाए गए नंबर वाले Telephone से जोड़ देता था। लेकिन अब भी लंबी दूरी के कॉल के लिए ऑपरेटर की मदद लेनी पड़ती थी। 1920 के दशक के अंत में phone का डिजाइन बदल गया। क्या बदल गया? आगे चलकर स्पीकर और receiver एक हत्थे से जुड़ गए। इसे एक हाथ से पकड़ा जा सकता था। अगर चाहे तो इसे गर्दन के दबाव से कंधे पर भी टिकाए रखा जा सकता था, ताकि बात करने वाले के हाथ कुछ लिखने के लिए खाली रहे या अगर चाहे तो बात करते करते घड़ी भी पहन सके। जल्दी ही लोग चलते फिरते phone पर बात करने की सोचने लगे। नहीं नहीं, अब तक cell phone नहीं आए थे, लेकिन आप रास्ते में रुककर सार्वजनिक Telephone बूथ से किसी को phone कर सकते थे। 1930 के दशक में दुनिया के कई बड़े शहरों में ऐसे बूथ बन गए थे। दरअसल ज्यादातर लोगों को इसी तरह Telephone कॉल करने पड़ते थे। सिर्फ बहुत अमीर लोगों के घर पर ही phone होते थे। कुछ ही साल बाद लोग कार चलाते चलाते बात करने की सोचने लगे, इसलिए कार के अंदर ही Telephone लगने लगे, receiver और डायल वाले। लेकिन ये कार phone बेतार होते थे, यानी कि कॉर्डलेस। कार phone रेडियो तरंगों के जरिए एक दूसरे से जुड़ते थे। 1970 के दशक में सिर्फ कुछ ही लोगों के पास ऐसे phone होते थे जिन्हें वो अपने साथ बैग में लेकर चलते थे। ये सैटेलाइट phone थे जिनसे उपग्रहों के जरिए दुनिया में कहीं भी बात की जा सकती थी। सैटेलाइट phone कभी भी ज्यादा लोकप्रिय नहीं हो सके क्योंकि इन्हें इस्तेमाल करने के लिए phone को आसमान में स्थित सैटेलाइट की सीध में रखना जरूरी होता था। यानी अगर कोई 20 मंजिली इमारत की दूसरी मंजिल पर रहता हो तो उसे किसी का कॉल आने या किसी को कॉल करने के लिए phone लेकर इमारत की छत पर जाना पड़ता था।
लेकिन इसी बीच cell phone का दौर आ गया। इन्हें इस्तेमाल करने के लिए उपग्रह की सीध में रखने की ज़रूरत नहीं थी। ये फ़ोन तरंगों के ज़रिए पास के सेल टॉवर से जुड़ते थे। ऐसे में घर या ऑफिस के अंदर बैठे बैठे भी फ़ोन पर बात की जा सकती थी। पहला cell phone 1973 में बना, जिसका वज़न एक किलो से अधिक था। बाद में ये इतना छोटा हो गया कि आपकी जेब में समा सके। एक cell phone अन्य तरीकों से सुविधाजनक भी है। लैंडलाइन फ़ोन तारों से जुड़ा होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि कस्बों के बीच में केबल लगाए जाने के लिए खुदाई करनी पड़ती है। कई गांवों में फ़ोन नहीं था, लेकिन वायरलेस cell phone ने सब बदल दिया है। लगभग सभी के पास अब एक cell phone है। आज के cell phone सिर्फ कॉल करने के लिए नहीं है। आप चैट कर सकते हैं, खेल खेल सकते हैं, Email भेज सकते हैं, इंटरनेट ब्राउज कर सकते हैं, संगीत सुन सकते हैं, फोटो और वीडियो देख सकते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। जिसे हम फ़ोन कहते हैं ना, वो वास्तव में एक कंप्यूटर है जो कॉल कर सकता है। भविष्य का फ़ोन क्या कर पाएगा? आज आप बस अपने दोस्त का नाम लीजिए, आपका फ़ोन खुद ब खुद उसका नंबर मिला देगा। हो सकता है एक दिन ऐसा भी हो जाए कि आप अपने फ़ोन से कहे, तीसरी क्लास में मुझे गणित पढ़ाने वाली टीचर का नंबर ढूंढो, और वो ऐसा कर डाले। हो सकता है कि एक दिन फ़ोन किसी भी चीज़ की त्रिआयामी यानी कि थ्री डायमेंशनल तस्वीर दिखाने लगे, ताकि ऑनलाइन खरीदने से पहले आप स्कूल बैग को हर कोन से देख सके, अंदर से भी। हम कल्पना कर सकते हैं कि एक दिन मोबाइल फ़ोन ऐसे होंगे कि उन्हें तोड़ा मरोड़ा भी जा सकेगा। तब आप अपने फ़ोन को अपनी कलाई पर घड़ी की तरह बांध भी सकेंगे और अगर चाहे तो रुमाल की तरह मोड़कर अपने छोटे से बटुए में भी रख पाएंगे। और चार्जिंग, उसके लिए कोई बेहतर तरीका ढूंढना पड़ेगा। सोलार सेल बढ़िया रहेगी, आपको उसे चार्ज करने के लिए बस बाहर धूप में जाना होगा। इसके अलावा हिलने से भी फ़ोन चार्ज हो सकते हैं। इसमें चलते समय पैदा होने वाली गतिज ऊर्जा से फ़ोन चार्ज हो सकते हैं, यानी जब तक कोई उन्हें लेकर चलता फिरता रहेगा फ़ोन चार्ज होता रहेगा। अगर बैटरी खत्म हो रही हो तो बस फ़ोन को लेकर सड़क पर झटपट दौड़ लगा दे, फ़ोन भी चार्ज हो जाएगा और कसरत भी हो जाएगी। स्मार्टफोन बहुत जल्दी पुराने पड़ जाते हैं। ज़्यादातर लोग अपने फ़ोन को एक दो साल में हटाकर नए फ़ोन ले लेते हैं। इसमें बहुत बर्बादी होती है। कितना अच्छा होता कि फ़ोन पृथ्वी के लिए इतने बुरे ना होते, उनसे नुकसान पहुंचाने वाले विकिरण और घातक पदार्थ न निकलते और उनके सभी पुर्ज या तो दोबारा से इस्तेमाल किए जा सकते या प्राकृतिक रूप से विघटित होते, यानी कि बायोडिग्रेडेबल होते।
तब कहीं हम ये कह सकते थे कि स्मार्टफोन की प्रौद्योगिकी वास्तव में स्मार्ट प्रौद्योगिकी है। प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी। अब हमें ये बताइए कि आपके अनुसार भविष्य में फोन कैसे होंगे। तो कैसी लगी टेलीफोन के जन्म की विस्तारित कहानी? तो और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।